हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक धमाकेदार खबर निकल करके आ रही है। एंड इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को टाटा स्टील के साथ में टोटल में नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड। अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन ये कंपनी का जो शेयर है एग्जैक्टली फ्लैट क्लोज हुआ था, एग्जैक्टली अपने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के क्लोजिंग प्राइस यानी कि फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड अनाउंसमेंट काफी अच्छा है। इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी फिलहाल अपकमिंग में है। एक चीज का ध्यान रखिएगा, डिविडेंड काफी पहले अनाउंस करा गया था, ex date record date announce नहीं करी गई है। आने वाले टाइम में जब भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी वापस से कंपनी का शेयर और कंपनी का जो अनाउंसमेंट है वो न्यूज के अंदर आता हुआ देखने को मिलेगा, जिस चलते तब हमें दोबारा से इस कंपनी के शेयर पे हाइप बनती हुई देखने को मिल सकती है। तो इस चीज का जरूर से आप ध्यान रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है रेमसन्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट थ्री परसेंट का एक छोटा सा करेक्शन हमें देखने को मिला था और कंपनी का जो शेयर है नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो रेमसन्स इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने अनाउंस कर दी है, जो कि फिफ्थ ऑफ जुलाई यानी कि पांच जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Ashirvad capital limited. Last trading session Friday के दिन इस कंपनी के शेयर पे हमें तीन परसेंट की तेजी देखने को मिली, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से कुछ ज्यादा ही बड़ा मोमेंटम बन जाता है। और आशीर्वाद कैपिटल का जो शेयर है सेवन पॉइंट थ्री सिक्स रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। शेयर प्राइस देख करके ही आप एक समझ गए होंगे कि ये एक पेनी स्टॉक है। और अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो आशीर्वाद कैपिटल ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपके दो शेयर्स हैं वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर दो शेयर्स के ऊपर में एक शेयर का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून यानी कि पच्चीस जून की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Jenburkt pharmaceuticals limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है 0.7% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था एट हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो जेनबर्क फार्मास्यूटिकल्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 15.30 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पंद्रह रुपए तीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई यानी कि 23 जुलाई की रहने वाली है। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Goodyear India limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है 0.5% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one thousand one hundred and eighty two rupees का था। इस कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो गुड ईयर इंडिया ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टीन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पंद्रह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई यानी कि 23 जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एच पी सी एल यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है फ्राइडे के सेशन पे लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और फाइव हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब वही है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपके दो शेयर्स हैं वो तीन शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर दो शेयर्स के ऊपर में एक शेयर का बोनस दे दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून की रहेगी। तो आपके पास में गिने चुने दिन मौजूद हैं अगर आपको कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके बोनस का बेनिफिट मिल पाए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata steel limited. Tata steel का जो शेयर है, अ, फ्राइडे के सेशन में 0.19% के एक छोटे से अपसाइड नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one hundred and eighty two point nine zero rupees का था। अब टाटा स्टील की तरफ से काफी बड़ी एंड एक इंपॉर्टेंट अपडेट सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है प्रभुदास लीलाधर करके, and I am damn sure आप लोगों ने भी जो है प्रभुदास लीलाधर का नाम जरूर से सुना होगा। एंड यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर ने जो है एक प्रॉपर एनालिसिस शेयर किया है टाटा स्टील के शेयर पे, जहां पे इन्होंने क्लियरली बताया है वन एटी फाइव रुपीस का एक लेवल है जो कि टाटा स्टील के लिए एक इनिशियली रेजिस्टेंस का काम करेगा, और वहीं वन सेवेंटी फाइव रुपीस का एक लेवल है जो कि इनिशियली एक सपोर्ट का काम करेगा। अब अगर आपको समझाऊं तो अगर वन सेवेंटी फाइव रुपीस तक टाटा स्टील नीचे आता है तो वन सेवेंटी फाइव रुपीस से काफी अच्छा मोमेंटम हमें ऊपर की तरफ में देखने को मिल सकता है। बट वहीं अगर वन सेवेंटी फाइव रुपीस का सपोर्ट नीचे की तरफ में ब्रेक हुआ तब हमें फर्दर कंपनी के शेयर पे एक करेक्शन देखने को मिलेगी।
और वहीं अगर हम बात करें रेजिस्टेंस की, तो जो 185 रुपीस का यहाँ पे रेजिस्टेंस बताया गया है, अगर टाटा स्टील इसे ऊपर की तरफ में ब्रेक कर देता है तो यहाँ से पोटेंशियली आपका जो अगला टारगेट बनेगा वो 198 रुपीस का बनेगा। तो टाटा स्टील में अगर आप एक बाइंग करना चाहते हैं 185 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर सस्टेन हो जाए, उसके बाद में आप बाइंग कर सकते हैं, 198 रुपीस तक का आपका वहां से टारगेट बन जाएगा। अब देखा जाए एक प्रॉपर एनालिसिस शेयर किया गया है with proper support, proper resistance and proper target price. And company की बात करें तो टाटा स्टील फंडामेंटली फाइनेंशियली कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है इसके बारे में मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, and I am damn sure आप लोगों को भी पता ही होगा। एंड टाटा ग्रुप की कंपनी है तो यहाँ पे ट्रस्ट इशू और रिस्क इशू भी काफ़ी एकदम कम है, ना के बराबर है। तो अगर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी आप करते हैं आपका रिस्क एकदम ना के बराबर रहने वाला है। एंड बाय चांस आपके बाय करने के बाद में कंपनी का शेयर थोड़ा बहुत नीचे आ जाता है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, आप इस कंपनी के शेयर को मिड टर्म लॉन्ग टर्म तक तब तक के लिए होल्ड कर सकते हैं जब तक कंपनी का शेयर वापस से आपको प्रॉफिट ना दे। कंपनी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, बिजनेस काफ़ी स्ट्रांग है, आज नहीं तो कल डेफिनेटली आपको पॉजिटिव रिटर्न्स एक कंपनी का शेयर दे करके जाएगा। तो याद रखिए वही कैपिटल इन्वेस्ट इसमें इन्वेस्ट करिएगा जिसकी ज़रूरत आपको शॉर्ट टर्म के अंदर में ना हो, ताकि जब तक ये प्रॉफिट में नहीं आता आप लोग इसे सेल ना करें एंड एक अच्छा प्रॉफिट बुक करने के बाद में ही आप टाटा स्टील के शेयर से एग्जिट बनाएं। डेफिनेटली टाटा स्टील के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा, कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर रखनी जरूरी है। बाकी टाटा स्टील के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.